माननीय परधान मंत्री जी के निरंतर प्रयासों से जमु किश्मीर निरंतर तरक्की के पत पर अगरसर है इसी कड़ी में आज माननीय परधान मंत्री जी जमु किश्मीर की तक्रिबन 32,000 करोड़ की 220 परियोजनाओं का उद्गाटन वा आधार शिल अपने करकमलों से रखेंगे इसके इलाबा भारत सरकार के साक्षर्टा मंत्राले की 13,375 करोड की परियोजनाओं का उद्गाटन वा आधार शिला रखेंगे जिनमें हमारे IIT वा IAM भी शामिल है वा PM उशा के 78 प्रजक्स को भी मंजूरी देंगे विनमन वेदिन है माननिय परधान मंत्री जी से कि इन परियोजनाओं का रिमोट द्वारा उद्गाटन वा शिला न्यास करें माननिय परधान मंत्री जी कि इन हो थे जिला न्यास करें कि इन हो दो देंगे कि इन हो पर देंगे देश भर में शिक्षा के क्षेत्र में अनेक अभूत पूर्व कदम उठाय जा रहे हैं इनी पर आधारे आए देखते हैं एक लगू फिल्म भारत आज विकास के उस यात्रा का साक्षी है जिसकी गोश पूरे विश्व में सुनाई पर रही है तेजी से बढ़ते इस नए भारत के सामने आज विकसित भारत का लक्षे है और हर एक भारतवासी की आखों में सपना है इस लक्षे की प्राप्ती का जिसे साकार करने में शिक्षन संस्थानों का महतुपों योगदान होगा शिक्षन संस्थान की जड़े चितनी गहरी होती है देश की शाखाएं उतनी ही उचाईयों को छोती है और इसलिए भविश्य के लिए भी यूडिमर्सिटी और देश के संकल्पों में एक रुपता होनी शाएं इंटर कनेक्षन होना चाहिए भारत प्राचीन काल से ही शिक्षा का केंद्र रहा है आज भारत पुरातन संस्कृतियों की धड़कन साथ लेकर और आधुनिक्ता के साथ जड़कर एड़ुकेशन सेक्टर में अभूपूर बदलाव ला रहा है वाललिये प्रधान वंत्री श्रीमरेंद्र नोधी जी के दूवद दर्शी विजिन के तहट बर्ष दो हजार चोदा से देश भर में बड़ी संख्या में केंद्रिय विद्याले ग्रामूद प्रतिभाशाले विद्याले सेक्षा